सूर्य को पिता और आत्मा का कारक ग्रह माना गया है। यह एक ऐसे ग्रह है जिन्हें हम प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। सूर्य की कुंडली में स्थिति या गोचर में स्थिति व्यक्ति के जीवन को अनेक रूप से प्रभावित कर सकती है। सूर्य हमारे गरिमा, स्वाभिमान, अहंकार और करियर का भी प्रतीक ग्रह है। ऐसा माना जाता है कि सूर्य हमारे समर्पण, सहन शक्ति, जीवन शक्ति, इच्छा शक्ति, मान सम्मान और नेतृत्व करने की क्षमता को नियंत्रित करता है। इसके अलावा सूर्य पिता, सरकार, राजा और उच्च अधिकारियों का कारक ग्रह माना गया है। अगर हम अपने शरीर के अंगों की बात करें तो सूर्य हमारे हृदय और हड्डियों को दर्शाता है। सूर्य का जब भी गोचर होता है वह व्यक्ति के पेशेवर जीवन, व्यक्तिगत जीवन, आर्थिक जीवन, स्वास्थ्य और शिक्षा आदि कई क्षेत्रों को प्रभावित करता है। हालांकि हर राशि के लिए जिन्हें अशुभ परिणाम प्राप्त होते हैं उनके लिए उपाय भी बने हुए हैं जिन्हें करना इस गोचर काल की अवधि में बहुत आवश्यक होता है। कोई भी गोचर किसी भी राशि में हो या किसी भी भाव पर हो, वह आपको अशुभ परिणाम दे रहा है, लेकिन आप उस गोचर की अवधि में उस ग्रह से संबंधित बताए गए कार्यों को करते हैं तो उस गोचर का असर आपके जीवन में बहुत अल्प मात्रा में रहता है। वह आपके जीवन को नकारात्मक रूप से उतना प्रभावित नहीं कर पाते। तो यह हमारे ऊपर है कि हम किस ग्रह के लिए उस गोचर की अवधि में क्या कार्य करते हैं। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो ग्रह के विपरीत होते हैं, उससे उस गोचर की अवस्था और ज्यादा प्रभावित हो जाती है, नकारात्मक परिणाम बढ़ जाते हैं। तो इसलिए किसी भी गोचर अवधि की फलादेश के साथ साथ उससे संबंधित बताए गए उपायों को भी करना जरूरी है। और यह जो कार्य होते हैं यह ज्यादा बड़े नहीं है, मुश्किल से दो से तीन मिनट में इस कार्य को आप आसानी से कर सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा पांच मिनट। तो अगर आपके इन कार्यों से आपका पूरा महीना वह गोचर काल शुभ जा रहा है, आपके अशुभ परिणामों में कमी आ रही है, तो इसे हर किसी व्यक्ति को करना चाहिए। तो आत्मा के कारक ग्रह सूर्य 16 December 2022 को सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट पर राशि चक्र की नौवीं राशि धनु राशि में प्रवेश करने वाले हैं। धनु राशि अग्नि तत्व की राशि है। यह राशि धर्म, उच्च शिक्षा, विश्वास, वेदांत, सच्चाई, भाग्य, धन, प्रेरणा, बुद्धि और सौभाग्य की प्रतीक राशि मानी गई है। सूर्य का धनु राशि में गोचर आस्था और धार्मिकता के प्रति किसी भी जातक की भक्ति को दर्शाएगा। इसलिए सूर्य का यह गोचर उनके लिए बहुत अनुकूल सिद्ध होगा जो लोग सच्चे धर्म और समाज के प्रति उनके कर्तव्यों के बारे में प्रेरित करने का कार्य करते हैं। इसी तरह से सूर्य का यह होने वाला गोचर हमारी बारह राशियों पर भी अनेक प्रकार के प्रभाव डालने वाला है। कुछ राशियों के लिए यह गोचर काफी लाभदायक सिद्ध होगा और कुछ राशियों के लिए इस गोचर के नकारात्मक परिणाम भी देखने को मिलेंगे। हालांकि जिन जातकों को नकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे उन जातकों को घबराने की आवश्यकता नहीं। वह उस राशि से संबंधित बताए गए कार्य को इस समय अवधि में अगर करेंगे तो इस नकारात्मक परिणामों में बहुत अधिक कमी देखने को मिलेगी। तो आज की वीडियो में हम बारह राशियों में से तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन इन छह राशियों के बारे में हम आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं और पूर्व की छह राशियों के बारे में हम कल की वीडियो में चर्चा कर चुके हैं। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें। जो भी नए दर्शक चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए सूर्य एकादश भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में छोटे भाई बहन, पराक्रम और संचार के तृतीय भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। आर्थिक लिहाज से आप इस समय अवधि में अनेक स्रोतों से आय अर्जित करने में सफल रहेंगे। आपका संचार कौशल भी जबरदस्त का रहेगा। साथ ही आपको भाग्य का साथ प्राप्त होगा, जिसके कारण आप कार्य क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने में सफल रहेंगे और आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। आपकी इच्छाएं इस समय अवधि में पूरी होते हुए दिखाई दे रही है। यह गोचर आपके साहस में वृद्धि लेकर आएगा, साथ ही आपका आत्मविश्वास भी बढ़ने वाला है। पेशेवर जीवन में आप किन्हीं प्रभावशाली व्यक्तियों से मिल सकते हैं जो आपकी मदद और सहयोग करेंगे। हो सकता है आप किसी तीर्थ यात्रा की योजना भी बनाएं। आपको अपने पिता का भी भरपूर सहयोग मिलने वाला है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए ओम घृणि सूर्याय नमः मंत्र के साथ सूर्य को अर्घ दे। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए सूर्य दसम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में वाणी, कुटुंब और संचित धन के द्वितीय भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। इस गोचर काल की अवधि में आपके संचित धन में वृद्धि होने वाली है, यानी कि आप अनेक क्षेत्रों से धन अर्जित कर पाएंगे और आप अपनी धन की बचत भी कर पाएंगे। लेकिन आपको अपने वाणी पर इस समय अवधि के दौरान संयम रखना होगा, क्योंकि आपकी वाणी लोगों को चुभ सकती है। परिवार के सदस्यों के बीच इसी कारण से वाद विवाद की स्थितियां उत्पन्न हो सकती है। हालांकि कुछ क्षेत्रों में आपके संवाद कौशल में सुधार देखने को मिलेगा, जिससे लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे। यदि आप पारिवारिक व्यवसाय करते हैं तो आप अपने व्यवसाय को उच्च स्तर पर लेकर जा सकते हैं और मौजूदा समस्याओं का आसानी से हल निकालने में कामयाब रहेंगे। यह गोचर आपके स्थान परिवर्तन की प्रबल संभावनाएं बनाने जा रहा है।
बस आपको इस गोचर की अवधि में किसी भी प्रकार की बहस में पड़ने से बचना होगा। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन लाल चीजों का दान करें। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए सूर्य नवम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में सूर्य आपके लग्न भाव पर विराजमान होने वाले हैं। लग्न भाव को व्यक्ति की आत्मा और शरीर माना जाता है। इस गोचर काल की अवधि में आपको भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। यह गोचर आपको मान सम्मान देगा और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आएगा। आपका नेतृत्व और निर्णय लेने की क्षमता लोगों को प्रभावित करेगी। आपके कार्यों की आपके वरिष्ठों और उच्च अधिकारियों द्वारा सराहना होने वाली है। इसी कारण आपकी पदोन्नति भी हो सकती है। साथ ही आपको सरकारी नीतियों से भी लाभ प्राप्त होने के प्रबल आसार बनते दिखाई दे रहे हैं। जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं, उन्हें अपने प्रयासों में सफलता प्राप्त होगी। हालांकि आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना होगा। वहीं जीवन साथी के साथ भी आपके अहंकार के कारण इस गोचर काल की अवधि में वाद विवाद या टकराव की स्थिति बन सकती है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए हमेशा जेब में लाल रुमाल जरूर रखें। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए सूर्य अष्टम भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में व्यय और हानि के द्वादश भाव पर Surya Gochar करेंगे। सूर्य का यह गोचर आपको नकारात्मक परिणाम देने वाला होगा, क्योंकि दो त्रिक भाव में से एक त्रिक भाव में सूर्य का गोचर होने जा रहा है और एक त्रिक भाव के सूर्य स्वामी है, तो आपको अधिक सावधान होने की जरूरत होगी। मुख्य रूप से स्वास्थ्य के प्रति यह गोचर स्वास्थ्य के प्रति नकारात्मक परिणाम देने वाला होगा। सड़क पर वाहन चलाते वक्त या पैदल चलते वक्त आपको सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि किसी प्रकार की चोट चपेट की संभावनाएं भी बन रही हैं। यदि आप किसी प्रकार की गूढ़ विद्याएं सीखना चाहते हैं तो उसके लिए यह समय बेहद शुभ रहेगा। आपका झुकाव इस समय अवधि में धार्मिक कार्यों की ओर रहने वाला है। यह गोचर आपके खर्चों को बढ़ाने वाला होगा। आप किसी चैरिटी में भी अपना धन दान में दे सकते हैं। तो कुल मिलाकर इस समय अवधि में आपको ज्यादा सचेत होने की आवश्यकता होगी। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए रविवार के दिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए सूर्य सातवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में आय, इच्छा और लाभ के एकादश भाव में Surya Gochar करने वाले हैं। आर्थिक लिहाज से यह गोचर आपके लिए लाभ की स्थितियां बनाने जा रहा है। इस समय अवधि में आप एक से अधिक स्रोतों से आय अर्जित करने में सफल रहेंगे। आपकी बहुत सारी इच्छाएं भी इस समय में पूरी होने वाली है। वहीं छात्र जातकों के लिए यह गोचर सफलता लेकर आएगा। प्रेमी जातकों को थोड़ा सावधान होना होगा, क्योंकि प्रेमी जोड़ों के बीच आपसी विवाद हो सकते हैं। यह गोचर आपके संतान को सफलता देने वाला होगा। इस दौरान आपको अपने परिवार का भरपूर सहयोग मिलने वाला है। आपके अपने जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध रहेंगे।
पेशेवर रूप से भी यह गोचर फलदायी सिद्ध होगा। आपको कार्य क्षेत्र में शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। पिछले समय में की गई मेहनत का आपको इस समय अवधि में सकारात्मक परिणाम मिलने वाला है। साझेदारी में व्यवसाय करने वाले जातकों के बीच भी यह गोचर लाभ की स्थिति लेकर आया है। आपकी संतान इस समय अवधि में कोई ऐसा कार्य कर सकती है जिससे आपको उन पर गर्व हो। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए प्रतिदिन गायत्री मंत्र का जाप करें। बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि के लिए सूर्य छठे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में कर्म के दसम भाव पर सूर्य गोचर करने वाले हैं। दसम भाव पर सूर्य का गोचर मीन राशि के लिए करियर के लिहाज से काफी फलदायी सिद्ध होगी। आपके वरिष्ठ आपके कार्य की सराहना करेंगे। आपको इस समय अवधि में अपने कार्य के वजह से प्रमोशन मिल सकता है या ऊंचे पदों का आपको कार्यभार मिल सकता है। यह गोचर आपको सरकार या उच्च अधिकारियों से भी लाभ देने वाला होगा। कार्य क्षेत्र में आपके नेतृत्व की प्रबंधन तारीफ करता हुआ दिखाई देगा। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे थे उन्हें इस समय अवधि में अच्छी नौकरी मिल सकती है। वहीं नौकरी पेशा जातकों को अन्य अच्छे अच्छे नौकरियों का प्रस्ताव आ सकता है। हालांकि आपको इस समय अवधि में किसी प्रकार के लोन लेने से बचना होगा, न ही कार्यस्थल पर किसी से बहस करनी होगी। यह गोचर आपके पारिवारिक जीवन में कुछ समस्याएं लेकर आ सकता है। परिवार के सदस्यों के बीच आपसी मनमुटाव हो सकता है। वहीं माता के स्वास्थ्य के प्रति भी यह गोचर नकारात्मक परिणाम देने वाला होगा। इस गोचर काल को और अधिक शुभ करने के लिए ओम सूर्याय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। तो यह था सूर्य का धनु राशि में होने वाला गोचर, जिससे हमारी अंत की छह राशियां प्रभावित हो रही हैं। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।